अज़र आज़र हम टॉपिक हमारे पास है स्टॉप वाच हम नहीं इंस्ट्रूमेंट्स पढ़ रहे थे जो जिसकी मदल से हम चिद्नों की माईयर पास हम हमेर एनमित हमर बॉन चाल रहा है फिजिकल कौंटित अग्ज़रूमेंट्स पे आपनियर केलपर को पढ़ है जिसकी मदल से हम किसी भी ऑब्सिट की डाइमीटर होता है वह कुछ वाइंट्स की अजा सकता है इसी तरह micrometer screw gauge है जिसकी मदद से हमने किसी भी चीज की thickness को find किया है उसका least count भी हमने discuss किया था तो आज हमने stop watch के मतलग परना है कि stop watch क्या होता है और ये भी एक measuring instrument है जिसकी मदद से हम किसी चीज को measure करते है और वो हम measure करते है टाइम को वक्त को वक्त को measure करने के लिए stop watch का इस्तमाल किया जाता है जिस तरह दो points के दर्मियान फासला वो distance कहलाता है अब एक point से दूसरे point तक जाने में जितना वक्त लगता है उसको time कहते हैं अब time कितना है है हम जब measure करेंगे तो इसके लिए हमें एक instrument की ज़रूरत पड़ेगी और वो instrument है stop watch वो instrument है stop watch stop watch हमारे पास इसकी definition आप ने में उसे लिए है कि specific time interval को find करने के लिए हम stop watch को इस्तमाल करते हैं तो stop watch का इस्तमाल जो है daily life में भी आप लो करते हैं इसी तरह आप minutes में आप घड़ी पर जो आप यूस करते हैं यह भी एक time को measure करने का instrument है लेकिन जब specific time हो शॉर्ट time हो तो उसके लिए आप stop watch का इस्तमाल करते हैं तो stop watch हमारे पास दो किसम की होती है एक होती है mechanical stop watch जिससे analog stop watch भी गालत है और दूसरी जो है हमारे पास digital stop watch इस्तमाल होती है यह दोनो stop watch आपको science lab में मिल जाती है पहले ज्यादा कर इस्तमाल mechanical stop watch का किया जाता था और आजकर जो है वो digital stop watch भी ज्यादा कर इस्तमाल की जाती है science lab में different experiments को perform करने के लिए जैसे पेंडोनम का है इसी तरह और भी experiments हैं जिनके में हमें stop watch की जुरुरत पढ़ती है तो mechanical stop watch क्या होती है mechanical stop watch जो है हमारे पास जो है उसकी मैं आपको यह रिकाभी देता हूँ कि यह हमारे पास mechanical stop watch है mechanical stop watch जो है इस तरीके से एक round उसका डाइल होता है round डाइल होता है इस तरह हमारे पास एक उसकी नाब बनी नी होती है यहां पर हमारे पास उसके स्केल्स बनाए जाते हैं इस तरह टाइम्स जहां पर आपके पास यह एक डाइल बनाए जाते हैं जिसके उपर इस stop watch की जो नीडल है वो ऐसे round लगाती है इसी तरह यह जो है इसके अंदर एक और जो है वो round लगता है जो जिसके अंदर scales बनाए जाते हैं डिफरेंट यह जो है आपके जो stop watch में होता है यह seconds के लिए हम यूज करते हैं डाइल यह जो आपके पास बड़ा बनावा इसको नॉप का अदर रहे है और यह जो चोटा सा इसके अंदर बनाए लिया है यह minutes के लिए हम यूज करते हैं यह जो नीडल होती है यह जब एक पूरा round जो है इस डाइल का complete करती है तो इसके अंदर जो नीडल होती है वो एक minute जो है आगे आ जाती है इस तरह एक पूरा round कम्प्लीट होगा तो पिर hours आ जाते हैं तो stop watch में यह जो आपको डाइल नजर आ रहा है यह हमारे पास seconds का होता है और जबकि यह minutes का होता है आप यहां पर भी देख सकते हैं तो इसी तरह इसका यह जो button आपको नजर आ रहा है यह जो button है इसको आप प्रेश करते हैं इसी जो knob से जो है stop watch जो है वो start भी होती है और stop भी होती है और reset भी होती है ठीक है तो जब आप इस नप को जो है press करते हैं एक पार press करेंगे तो यह stop वाज है वो start हो जाएगी और जिस moment आप इसको दोबारा जिस जग़ा पर आप इसको रोकना चाहते हैं आप इस not को दोबारा क्या करेंगे प्रेस करतेंगे तो यह उस जग़ा पर stop हो जाएगी वो उसका initial time को हो गया zero और final time आपके पास जहां पर आपने उसको stop की है तो इस तरह यह duration बन जाएगा आपका start और final point के बीच में और यह वक्त होगा जो आपने stop आज की मेंदे से मैया गया इसी तरह आप दोबारा जो है दूसरी reading लेना चाहते हैं तो आपको फिर फिर क्या करना पड़ेगा zero करा पड़ेगा जिसको आप reset करेंगे तो आप एक ट्सली बार फिर इस नप को प्रेस करणे खीर तो इस तरह इसको जब प्रेस करेंगे तो गयर जो है जिर करा जाएगी फिर आप इसको green कर सके हैं तो यह हमारे पास stop watch इसी तरह reset का एक separate button भी mechanical watch में होता है अगर आप एक दवर इस button को press करते हैं तो यह stop watch start हो जागी है जब आप इसको दोबारा press करेंगे तो यह stop हो जाएगी अगर आपने दोबारा reset करना है इसको वापस ले आना है जीरो पर ले आना है इस नाप को आप प्रेस करेंगे तो फिर यह आपके पास वापस जीरो पर चली जाएगी इसी तरह इसमें एकी button से एकी नाप से तीनों functions भी हो सकते है start भी हो सकता है, reset भी हो सकता है और stop भी हो सकता है तो यह हमारे पास stop watch है जो इसको हम specific time को measure करने के लिए use करते हैं उसके बाद इस stop watch की mechanical stop watch के least count की बाद आती है तो mechanical stop watch जो है जो कम से कम value मेर कर सकती है वो 0.1 second की तो इस तरह हम कहते हैं कि हमारे पास mechanical stop watch का least count होता है वो 0.1 seconds का उता है, 0.1 seconds का यह जो है least count है इस बाद समझत हम यह है कि यह एक second के दस्वेंगे से तक हम एक second को आगर आप 10 पर divide करनें 1 divided by 10 तो आपके पास 0.1 आता है तो इस तरह हम यह कहते हैं कि जो है mechanical stop watch 0.1 seconds का least count है यह एक second के दस्वेंगे से तक time को measure कर सकती है इससे भी ज्यादा अगर आपको accurate, ज्यादा precise accurate time चाहिए तो फिर आप use करते हैं digital stop watch को digital stop watch भी ऐसे ही जो है आपके पास rectangle भी होती है, goal भी बना जाती है इसके अंदर इस तरह स्क्रीन बनाई जाती है, इसके उपर आपको digits नजर आती है और इसके जो बटन है वो यहाँ पर और यहाँ पर दो बटन लगाई जाते हैं दो डाउट होती है यहाँ पर एक होता है start और stop का और जबके यह दूसरे जो है वो reset का होता है तो जब आप stop watch को on करेंगे तो 00 पर मुझूद होगी तो जब आप इसको start करेंगे इसके बटन को प्रेस करेंगे इस बटन को तो यह इसके उपर numbers आपको show हो जाएंगे सेकेड्स में इसी तरह जब इसको आपने इस time के लिए इसको रोपना है कुछ वक्त के बाद तो फिर इसी ही आपको बटन को प्रेस कर देंगे तो इस तरह यह stop watch आपको time बता देगी और जहांपर जो भी rejects होगा points में भी आएगा इसमें आपके पास तो वो ज्यादा प्रेसाइज करेंगे और अगर आपने दुबारा इसको जीरो पर ले जाना है तो दुबारा आप इस ली सेट के बटन को प्रेस करते हैं और इस तरह यह दुबारा आपको जीरो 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 शो हो जाता है इस तरह आप किसी भी चीज़ की दुबारा time को मैयर कर सकते हैं यह जो digital stop watch है यह एक सेकिंड के 100 इसे दक one over 100 time को मैयर कर सकते है जीरो पॉइंट जीरो वन सेकिंड का लीस्ट कांट जो है यह digital stop watch का है और जबके least count जो mechanical stop watch है जीरो पॉइंट वन सेकिंड का है इस तरह यह जो digital stop watch है इसकी मदद से आप ज्यादा accurate value जो है वाक्त जो है टाइंड जो हो आप मैयर कर सकते हैं जो जिस तरह तरह यह mechanical stop watch उसका वैसे नहीं मैयर कर सकी जिस तरह जो एक running race में भी इस तरह आप देखते हैं कि digital stop watch का आजकर use ज्यादा है और आजकर science lab में भी इसका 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 ज्यादा है तो आप जो है science lab में जब भी जाएं तो इसमें stop watch को जरूर देखें कि इसकी शकल कैसे है अपने हाथ में इसका तरह तरह इसका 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 आप जब इसका पूद करेंगे बहुत ही असान सा है और इसके देख सकते हैं झाल